नमस्कार आपका स्वागत है मन की आवाज न्यूज में मैं हूं अम्रिस सेनर आप देख रहे हैं मन की आवाज न्यूज आएम बताते हैं आपको मंडार दानगीरी जी महराज की धूनी के पास से गुंडवाणा की तरफ जाते हुए एक लकडबगा जिसे लोकल बासा में जर जाधा आज दिखाते हैं किस तरह से विलुप्त होती यह जो परजाती दसकों बाद मंडार चेत्र में दिखाई दी है जो मंडार के रिकोई एरिये से दानगीरी जी महराज की दुनी से गुंडवाणा की तरफ जा रही है आज दिखाते हैं पूर रिपोर्ट किस तरह से व अउतायत में हुआ करते थे कई बार हम लोग पहाडी चेत्र पर लकडियां चुनने या इसी तरह से जाते थे तो वहां पर यह दिखाई देते थे सामके टाइम में भी कई बार मंडार की जो छोटी और बड़ी पहाडी यह दोनों पर दिखाई देते थे और मादिव जी प बालू जरक और सियार हुआ करते थे जिसमें जूंड में पाए जाते थे जिसे हिंदी में लगडबग्गा और अंग्रेजी माहाइना कहते हैं वहीं लोकल वासा में जरक कहते हैं वह अस्टी के दसक में यहां बहुतायत में पाए जाते थे सावदानी एक खास कर किसानों क और रात्री में सफर करने वाले लोगों को रखना जरूरी है, जिससे किसी तरद का नुकसान नहीं हो, आई दिखा दें पूर रिपॉर्ट दूर कि अब जो भाईयों यह मंदार से गोड़ाण रस्तों है देखा पर और दोनकर बावसी रा मंदीर पाइदी जनावर दकाई उग्गू है जो फा फा मधव दोनकर बावसी रा मंदीर पाइदी के उग्गू है जा है बावद दोनकर िूप आइटाइ फा मंधीर पाइदी जनावर दकाई वा आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो को नोटिफिकेशन पहुचती रहे